Hey guys, hello everyone, good morning, नमस्ते, कैसे हैं सभी लोग? बढ़िया। मेरी आवाज आ रही है क्या? Just do let me know in the comment section. एक मिनट मैं ओपन कर लूं। बहुत कस की आवाज आ रही है, मतलब इतनी कस की आवाज, मतलब मेरा कान खुद का फट रहा है। चलो एक मिनट रुक जाओ यार, मेरे को मेरी आवाज एकदम अगर प्रॉपरली अगर आ रही है, एक मिनट मैं सब कुछ एकदम सेटिंग को एकदम ये कर लूं, ठीक कर दूं, फाइन है ना? आवाज क्लियर आ रही है क्या? क्योंकि आज जो भी क्लास चल रहा है ना वो रियल टाइम में चल रहा है, अल्ट्रा लो लेटेंसी में क्लास चल रही है। इसका मतलब है ना कि क्योंकि यूट्यूब में डिले होता है, इसमें डिले नहीं होगा। मैंने दो डिवाइसेस लगाए हुए हैं, जो मैं आज बोल रहा हूं वो सीधा तुम्हारे कान तक पहुंच रहा है। रियल टाइम में आज क्लास चल रही है जी। तो इंटरैक्टिव क्लास बना रहे because practice session है ये हमारा, और 75 डे चैलेंज का ये हमारा डे वन है। और डे वन में तो बहुत ज्यादा प्यार मेरे को मिलने वाला है, वो तो मुझे पता है, लेकिन यही प्यार है ना 75 डेज तक रखना है अपने को। जो तुमको शेड्यूल और ट्रैकर दिया है ना, उस हिसाब से मैंने भी पूरा प्लान किया है मेरा 75 डेज, आपको भी वैसे ही पूरा पढ़ाई करना है। डेली का टारगेट लेकर चलो कि मुझे चैप्टर की रीडिंग कर लेना है, मुझे उसकी अगर रिकॉर्डिंग देखना है तो मैं रिकॉर्डिंग देख के खत्म कर दूं, वो तुम्हारा डेली का टारगेट होना चाहिए। डेली का एक दिन पहले से तुमको उसको कवर करके रखना है कि हम लोग 10 बजे उसका प्रैक्टिस एकदम प्रॉपर कर पाए। फिर एक्सक्यूज मत देना कि मैंने चैप्टर पढ़ा नहीं था, वो तुम्हारी फिर गलती है। एनटी वो पूछेगा नहीं कि भाई तूने पढ़ा है कि नहीं पढ़ा है, है कि नहीं? ओके, एक्साइटेड एक्साइटेड, इंतजार, इंतजार। देखो यार मैं तुमको बिल्कुल भी लेट नहीं कराऊंगा, 10 बजे बोला है ना, मैक्स टू मैक्स 10 एक हो सकता है, लेकिन 10 5 10:30 कभी नहीं होगा क्लास, ठीक है? चलो जी, तो क्लास को बिगिन किया जाए। हम लोग बिल्कुल भी टाइम पास नहीं करेंगे, हाँ बिल्कुल भी टाइम पास नहीं करेंगे। जो अभी भी बच्चा आ रहा है वीडियो को जरूर से लाइक मार दीजिएगा, ठीक है? चलो आ जाओ जी। अब हमारा जो डे वन में हम लोग आज क्या करने वाले हैं, आज हम लोग Living World के करने वाले हैं। कितने MCQs जी मुन्ना? 110 MCQs करने वाले हैं। अब इस MCQs को ना अलग-अलग कैटेगरी में डिवाइड किया हुआ है, ठीक है? सबसे पहले अपन एनसीईआरटी लाइन वाइज MCQs कर लेंगे, मतलब जिसमें तर्क वितर्क नहीं है। अगर आपको एनसीईआरटी की लाइन याद है तुम उसको एकदम टिक कर लोगे। सेकंड हम क्या करेंगे ना, स्टेटमेंट वाइज क्वेश्चन करेंगे। अब Living World से कितने प्रकार के एनटीए स्टेटमेंट वाले MCQs बना सकता है, और मेरी ये गारंटी है कि NEET में अगर बनाना होगा ना सवाल, इन्हीं स्टेटमेंट में से आएगा। मैं इतना कॉन्फिडेंस से इसके लिए कह रहा हूं कि जब तुम क्वेश्चन देखोगे तुमको समझ में आएगा। फिर बाद में मैच the column के 6 MCQs रहेंगे और असर्शन रीजन के 15, और आपके exemplar भी यहां पर अभी इंक्लूडेड की, इंक्लूड किया गया है जी मुन्ना, ठीक है? I hope कि आप लोगों को ये भी बात क्लियर हो गया रहेगा, ठीक है? अच्छा एक चीज और है कि ना वीडियो को है ना, एक मिनट रुक जाओ, वीडियो को है ना आप लोग थोड़ा क्वालिटी एडवांस कर लीजिए। मैं एक बार फिर से मैं कह दे रहा हूं कि क्वालिटी एडवांस कर लेना, इसका रीजन ये है ना क्योंकि रियल टाइम में चल रहा है ना, तो आप लोग को थोड़ा सा ना अगर ब्लर दिखाएगा ना उसके लिए एडवांस कर लो, ठीक है? चलो बिगिन का, हाँ मैं पीडीएफ आप लोग को देखो एक चीज और समझना, आपको एक ट्रैकर दिया है मैंने, ट्रैकर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी है और यहाँ पे पिन भी किया हुआ है कमेंट सेक्शन में। ट्रैकर पे जाके ना यहाँ पे लिखा है click here to join Telegram, Telegram join कर लेना। और आपको ना जैसे सेशन खत्म होगा मैं पीडीएफ अपलोड करवा दूंगा और सेशन का लिंक रहेगा। अब मैं तुमको इसके लिए कह रहा हूं ना कि तुम अगर रियल टाइम में अगर इसको करते हो ना तो इससे तुम्हारा ही फायदा होने वाला है। सवाल तुम लोग देख के इसको अटेम्प्ट कर पाओगे। अच्छा, जिस बच्चे के पास ओएमआर नहीं है वो क्या करेगा, है ना, जिस बच्चे के पास ओएमआर शीट नहीं है वो क्या करेगा, उनके लिए भी एक मेरे पास सजेशन है। किताब ले लो, अगर समझो किसी एक क्वेश्चन का आंसर लग रहा है डी है तो डी लिखो, अगर मैं बता रहा हूं कि करेक्ट है तो उसके आगे टिक लगा देना। तो जब इसकी रिकॉर्डिंग अवेलेबल होगी तो अपनी मार्क्स काउंट करके मुझे बता देना, ठीक है, डन। ओके, पहली क्लास से सारी चीजें मैं समझा दे रहा हूं कि हमारा कैसे चलने वाला है। आने वाले एक दो हफ्तों में जो हमारे प्रीवियस ईयर में जो बच्चे सिलेक्ट हुए हैं, 30-40 बच्चों को हम लोग सेपरेट किए हैं, ग्रुप बनाया उनका हम लोगों ने, और हर एक जो NEET टॉपर है उसके ऊपर 10 बच्चे को रखा है, वो तुमको मेंटर करेगा। क्योंकि मेरे को पता है कि 75 Hard Challenge इतना ईजी नहीं है और बहुत ही कम बच्चे जो है ना इसको कर पाएंगे, है ना, मैं ये मानता हूं, इस चीज को मेरे को पता है। ओके चलो जी आ जाओ जी, तो शुरू करें। अब पोल बेस्ड वाला मस्ती नहीं, हमको ओएमआर पे करना है। हमारा टेस्ट एग्जाम कब कैसे होने वाला है, पोल पे होने वाला है क्या, जेई वालों की तरह नहीं है, हमारा ओएमआर पे एग्जाम होने वाला है, ठीक है। चलो जी, सो बिगिन किया जाए, should we start now? Okay आ जाओ, लेट्स स्टार्ट नाउ। अब बिल्कुल भी बातें नहीं करते हैं हम लोग, हमारे सारे क्वेश्चन को भी डील करना शुरू करते हैं जी। ओके चलो आ जाओ जी। अच्छा, न्यू सिलेबस में Living World की क्या क्या टॉपिक्स है मुन्ना? ये Living World चैप्टर का ना न्यू सिलेबस है, इसमें कौन सा टॉपिक ऐड नहीं है, इसमें कौन सा टॉपिक नहीं है, तो इसमें टेक्सोनॉमिकल एड्स नहीं है, बाकी सारी की सारी चीजें हैं। What is living, biodiversity, need for classification, taxonomy, systematics, concept of species and taxonomical hierarchy, जिसमें आपको बायोनोमियल नॉमेनक्लेचर भी पढ़ना है, ठीक है, लेकिन टेक्सोनॉमिकल एड्स आपको नहीं पढ़ना है जी। ओके डन, शुरू किया जाए। आइए हम लोग हमारे क्लास को शुरू करते हैं। आइए पहला सवाल, अब जो स्टार्टिंग का जो 85 क्वेश्चन है ना एकदम फटाफट हो जाएंगे, मतलब देखना है अगर पता होगा तो तुम टिक कर लोगे। ओके अच्छा, सवाल कह रहा है कि which of the following is not a habitat of a living being. यहां पे कौन हैबिटेट नहीं है, नॉट पूछा हुआ है। देखो माउंटेन्स, कोल्ड माउंटेन क्या हैबिटेट है, यहां पे जिंदगी मिलती है सर, जिंदगी मिलती है यहाँ पे। डेजर्ट पे जिंदगी मिलती है, मिलती है। ओशंस, हॉट स्प्रिंग। इसका आंसर क्या हो जाएगा बच्चों? इसका आंसर हो जाएगा ए हो जाएगा। और अपने ओएमआर में भी टिक कर लेना, क्योंकि ऑल आर हैबिटेट, ये सारे के सारे हैबिटेट है, हर जगह तुमको जिंदगी मिलती है जी। पहले पैराग्राफ से क्वेश्चन पूछा गया है। Second, which of the following is a characteristics of the living organism. यहां पे कैरेक्टरिस्टिक्स कौन कौन सा Living ऑर्गेनिज्म का, डिफाइनिंग प्रॉपर्टी नहीं मुन्ना, यहां पे आपको पूछा हुआ है characteristics of the living organism. क्या पूछा हुआ है जी मुन्ना? कैरेक्टरिस्टिक्स। तो ग्रोथ तुम्हारा कैरेक्टरिस्टिक्स होता है, reproduction, ability to sense, ability to self replicate and interact, all of this, ये सबका सब तुम्हारा क्या होता है जी मुन्ना? कैरेक्टरिस्टिक्स होता है Living ऑर्गेनिज्म का। चलो आगे की ओर बढ़ते हैं जी। Which is the characteristics of the growth.
भैया ग्रोथ का कैरेक्टरिस्टिक्स फीचर कौन सा है जी फॉर द ग्रोथ? ध्यान से बताइएगा, which of the following is a characteristics of the growth. तो हम लोग ये बोलते हैं ना, increase in number and increase in mass, ये तुम्हारा कैरेक्टरिस्टिक्स है ग्रोथ का, ठीक है। तुम्हारे पास 1 and 2 would be the correct option जी, ठीक है। आ जाओ। अच्छा, which organism grow by the cell division? Cell division किसके अंदर चलता है बताइए थोड़ा, सेल डिवीजन किसके अंदर चलता है? चाहे वो तुम्हारा यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म हो, चाहे वो तुम्हारा यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म हो, चाहे वो तुम्हारा मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म हो, क्या इन दोनों ऑर्गेनिज्म में तुमको सेल डिवीजन देखने को मिलेगा? दोनों के अंदर चल, चलता हुआ मिलेगा? Definitely yes. अगला, in the plants cell division occurs. अब प्लांट में जो सेल डिवीजन होता है वो कब होता है? प्लांट में सेल डिवीजन कब होता है? ध्यान से बताइएगा फटाफट एकदम। प्लांट में ड्यूरिंग जर्मिनेशन ओनली? बिल्कुल नहीं जी, थ्रू आउट द लाइफ स्पेन, जिंदगी भर प्लांट में सेल डिवीजन चलता है ना, लेकिन एनिमल में कब तक चलता है मुन्ना? अप टू सर्टन एज तक, एक समय तक ही तुम्हारे पास एनिमल में सेल डिवीजन चलता है जी। देखो अच्छा, अगर हमने बॉडी मास को अगर क्राइटेरिया लिया फॉर द ग्रोथ, अगर मैंने बॉडी मास को क्राइटेरिया लिया for the growth, then which of the following is an example of the growth in the non living? Non living में, नॉन लिविंग में ग्रोथ का एग्जांपल कौन है मुन्ना? नॉन लिविंग में क्या वो हमारे माउंटेन्स होंगे, क्या वो हमारे बाउल्डर्स होंगे और सैंड माउंट्स होंगे? ये सारे के सारे कौन से ग्रोथ है, लिविंग या नॉन लिविंग? ये सारे के सारे हमारे नॉन लिविंग ग्रोथ होते हैं मेरे प्यारे बालकों। अगला क्वेश्चन, कौन सा स्टेटमेंट यहां पे इनकरेक्ट है? Which of the following statement is incorrect? कौन सा स्टेटमेंट आपका यहां पे गलत है? दिमाग लगाइएगा, पहले सोचो, देखो एकदम ध्यान से। पक्का पक्का टिक कर दूं मैं? हाँ, कमेंट सुनो। In the animal growth is seen throughout the life. नहीं यार, थ्रू आउट द लाइफ नहीं, only up to certain age, only up to certain age, ठीक है। थ्रू आउट द लाइफ नहीं होता है जी। प्लांट में थ्रू आउट द लाइफ तुम्हारे पास ग्रोथ चलता है, लेकिन एनिमल में नहीं होता है ग्रोथ थ्रू आउट द लाइफ, ठीक है। चलो आ जाओ। Production of progeny with feature more और less similar to of the parents. अब बताइए, बच्चे पैदा करने वाले प्रोसेस को क्या कहते हैं? बताओ यार, तुम बड़ा इंटरेस्ट लेके चैप्टर पढ़ते हो। Production of progeny with a feature more और less similar to those of parent is called reproduction. Reproduction कहते हैं उसको, ठीक है। अगला, अब मैच द कॉलम कर लेंगे। आइए match the column, let's do the match the column. अब फंगस क्या शो करेगा जी मुन्ना? फंगस में स्पोर बनता है क्या? प्लेनेरिया तुम्हारा रीजनरेशन करेगा और हाइड्रा आपका बडिंग करता है जी। अच्छा, बडिंग एक और एक ऑर्गेनिज्म करता है, कोई नाम बताएगा उसका? बडिंग एक और एक ऑर्गेनिज्म करता है, ईस्ट।
तो option C would be the okay. बच्चों का क्वेश्चन, बच्चों का क्वेश्चन नहीं बेटा, कॉम्प्रोमाइज ये मत बोलना बच्चों का क्वेश्चन है। मैं पहले एनसीईआरटी लाइन वाइज MCQs करवा रहा हूं, ठीक है। आ जाओ। Which of the following organism do not grow by the fragmentation? कौन यहाँ पे फ्रेगमेंटेशन नहीं करता? कौन यहाँ पे फ्रेगमेंटेशन नहीं करता? बच्चों का क्वेश्चन आ गया एक और। कौन यहाँ पे फ्रेगमेंटेशन नहीं करता है बताइए? क्या वो हमारा ईस्ट है क्या? ईस्ट हमारा बडिंग शो करता है। ईस्ट हमारा क्या शो करता है जी मुन्ना? ये हमारा बडिंग शो करता है ईस्ट, ठीक है। अगला question, which of the following organism do not reproduce? कौन यहां पे रिप्रोड्यूस नहीं कर रहा है? क्या म्यूल्स तुम्हारे रिप्रोड्यूस करते हैं? नहीं करते हैं। खच्चर, स्टेराइल वर्कर बीज और इनफर्टाइल ह्यूमन कपल्स, ये लोग रिप्रोड्यूस नहीं करते हैं। अब इनसे एक असर्शन रीजन क्वेश्चन भी बनता है, आगे हम लोग करने वाले हैं। अगर ये रिप्रोड्यूस नहीं कर पा रहे हैं तो रिप्रोडक्शन क्या है तुम्हारा? डिफाइनिंग प्रॉपर्टी होगा? नहीं होगा सर। रिप्रोडक्शन एक कैरेक्टरिस्टिक्स होगा लिविंग ऑर्गेनिज्म का, लेकिन डिफाइनिंग प्रॉपर्टी नहीं होगा। अगला क्वेश्चन, कौन सा स्टेटमेंट यहां पे इनकरेक्ट है मुन्ना? कौन सा स्टेटमेंट यहां पे इनकरेक्ट है? Let's see, जो कर लेगा उसको एक रुपए की कैडबरी मेरे तरफ से। बताइएगा। इनकरेक्ट, इनकरेक्ट। अगर तुम बड़े ध्यान से देखोगे, अगर तुम इसको थोड़ा सा एक बार नजर मारो, कोई भी non living organism exhibits a metabolism, बिल्कुल नहीं सर। नॉन लिविंग ऑर्गेनिज्म कभी भी मेटाबॉलिज्म शो नहीं करते हैं, है ना। क्या उनके अंदर कोई रिएक्शन चलता है क्या? मेरे पास बॉटल है, इसमें कोई रिएक्शन चल रहा है? नहीं ना। आ जाओ। अब कौन सा स्टेटमेंट यहां पे इनकरेक्ट है? बच्चों वाला क्वेश्चन है ना सब, करो फटाफट अभी। कौन सा स्टेटमेंट यहां पे इनकरेक्ट है? इनकरेक्ट, एकदम तेजी से फटाफट फटाफट फटाफट। इनकरेक्ट। देखो, mules have the ability to reproduce, mules कभी भी रिप्रोड्यूस नहीं करते हैं। मैं तुमको समय दे रहा हूं, लो पंद्रह सेकंड सोचो और फिर टिक किया करो, ठीक है। म्यूल्स कभी भी रिप्रोड्यूस नहीं करते हैं। अगला सवाल, living organism can respond to their environment stimuli following type. अब बताओ लिविंग ऑर्गेनिज्म किस किस प्रकार के स्टिमुलाई को रिस्पॉन्स देते हैं? तुम्हारी एनसीईआरटी में लिखा हुआ है किस किस प्रकार के, physical, biological and chemical stimuli को ये लोग रिस्पॉन्स देते हैं, रिस्पॉन्स करते हैं, करते हैं कि नहीं करते हैं? अगला सवाल, photo periods affect the reproduction in seasonal breeders. अब फोटो पीरियड्स किस किस में अफेक्ट करेगा? फोटो पीरियड्स बताइए। तो plants and the animals, plants and animals, मजा आ गया। अगला क्वेश्चन, सेल्फ कॉन्शियसनेस। अब ध्यान से सुनेगा, ये किसका कैरेक्टरिस्टिक्स फीचर है? सेल्फ कॉन्शियसनेस बाबू, सेल्फ कॉन्शियसनेस ये किसका कैरेक्टरिस्टिक्स फीचर है? सेल्फ कॉन्शियसनेस। क्या ये ओनली ह्यूमंस का है क्या? कॉन्शियसनेस तो सारे लिविंग ऑर्गेनिज्म का फीचर होता है, लेकिन सेल्फ कॉन्शियसनेस अपने को सिर्फ और सिर्फ इंसानों में देखने को मिलता है।
ठीक है, अगला क्वेश्चन, कौन सा स्टेटमेंट यहां पे इनकरेक्ट है? कौन सा स्टेटमेंट यहां पे इनकरेक्ट है बच्चों? इनकरेक्ट। अब यहां पे थोड़ा सा समय लगेगा और ये बहुत इंपॉर्टेंट है Munna, this question is very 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 important, ये NEET में आ सकता है जी। हम लोग क्या कहते हैं कि सबसे बेसिक यूनिट लाइफ का सेल है, सेल से टिश्यू बनता है, टिश्यू से ऑर्गन्स बनते हैं, फिर ऑर्गेनलीज बनता है, इस तरीके से, सॉरी ऑर्गेनलीज बनते हैं और इस तरीके से तुम्हारे ऑर्गन्स बनेंगे और ऑर्गेनिज्म तैयार होता है। ठीक है, अब ये कैसे बन रहा है, टिश्यू कैसे बन रहा है? तो सेल के इंटरेक्शन से बन रहा है, है ना। आ जाओ, अब यहां पे बोला गया है कि properties of cellular organelles don't arise as a result of interaction. ये बात एकदम गलत हो गया ना, ये बात एकदम गलत हो गया। जो भी सेल्यूलर ऑर्गेनलीज बन रहे हैं वो टिश्यू के इंटरेक्शन से ही बनते हैं, ये तुम्हारी एनसीईआरटी की डायरेक्ट लाइन है। ठीक है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन तुम्हारे पास है। अगला, story of life on the earth, story of life on the earth, धरती पर जो लाइफ आई है उसकी स्टोरी को अपन क्या कहते हैं बताइएगा? इसे हम लोग बायोलॉजी कहते हैं क्या? अब इतना है तो सिंपल क्वेश्चन है यार, एनसीईआरटी की लाइन है। अच्छा, कौन सा स्टेटमेंट तुम्हारा यहां पे इनकरेक्ट है बच्चों? इनकरेक्ट स्टेटमेंट, इनकरेक्ट, ध्यान से बताइएगा। Living organisms are not capable of responding to the external stimuli. Sir सारे लिविंग ऑर्गेनिज्म के पास कैपेबिलिटी है कि वो लोग रिस्पॉन्ड कर पाएंगे एक्सटर्नल स्टिमुलाई को। ठीक है, चलो मजा आ रहा है। अब कितने स्पीशीज के बारे में जानकारी हमें अभी तक है? Number of species known and describe range between कितने? 1.7 से लेके 1.8 मिलियन स्पीशीज। सिंपल क्वेश्चन है जी, आ जाओ। हाँ, फंगस में भी फ्रेगमेंटेशन चलता है। Number and type of organism present on the earth is known as, number and type of organism present on the earth is known as, bold word में तुम्हारी एनसीईआरटी ने लिखा है इसको, बायोडाइवर्सिटी कहते हैं इसको। ठीक है, अगला, process of standardization of the naming of the living organism such that a particular organism is known by the same name. पूरी दुनिया भर में ना उसी नाम से उसको पहचाना जाए, उसे अपन क्या कहते हैं? इसे हम लोग कहते हैं नॉमेनक्लेचर कहते हैं। इसे हम क्या कहते हैं जी मुन्ना? नॉमेनक्लेचर कहते हैं। फटाफट करते हैं। ICBN stand for, ICBN stand for बताना यार, international code for botanical nomenclature. चलो, फॉर द प्लांट, अब प्लांट के लिए जो साइंटिफिक नेमिंग होगा वो कौन करेगा? प्लांट के लिए साइंटिफिक नेमिंग कौन करेगा फॉर द प्लांट? क्या वो मेरे आईसीबीएन करेंगे क्या? Yes sir. आईसीजेडएन किसका नेमिंग करेगा जी मुन्ना? ये एनिमल का नेमिंग करेगा। आईयूसीएन क्या होता है? International union for conservation of nature and natural resources. ये एक रेड बुक पब्लिश करता है जिसमें एंडेंजर्ड स्पीशीज की जानकारी होती है। आ जाओ, आईसीजेडएन स्टैंड्स फॉर, बताइए आईसीजेडएन स्टैंड्स फॉर, बहुत प्यारा सवाल है।
एकदम एकदम एंजॉय करके करो, ठीक है। ICZN stands for international code for zoological nomenclature, ठीक है, international code for zoological nomenclature. अगला, binomial nomenclature was provided by, किसने दिया था जी मुन्ना? बाइनोमियल नॉमेनक्लेचर किसने प्रोवाइड किया था, किसने दिया था? क्या वो कैरोलस लीनस ने प्रपोज किया था? क्या क्या वो हमारे पास कैरोलस लीनस ने प्रपोज किया था? यस सर, आगे की ओर बढ़ो। ओके, अगला सवाल, Mangifera indica Linnaean, Mangifera indica Linnaean, each word क्या इंडिकेट कर रहे हैं? अब ये मैंगीफेरा क्या इंडिकेट कर रहा है? जेनेरा, इंडिका स्पीशीज, और ये तुम्हारे पास लिनिन क्या इंडिकेट कर रहा है? ऑथर। अब देखो लिखने में ना थोड़ी सी गड़बड़ी हुई है, आपको समझना है इस चीज को। क्या ये साइंटिफिक नेम करेक्ट है? क्या ये साइंटिफिक नेम करेक्ट है? नहीं, क्योंकि आपको पता होगा कि जो स्पीशीज का जो पहला अल्फाबेट होता है वो स्मॉल होता है, बट यहाँ पर टाइपिंग एरर है, समझ लेना बस थोड़ा सा। जीनस, स्पीशीज और ऑथर का नाम। ओके, अगला सवाल, biological names are generally in, अच्छा अपन किस लैंग्वेज में लिखते हैं बताइए? बायोलॉजिकल नेम को किस लैंग्वेज में लिखते हैं? क्या लैटिन में लिखते हैं? अच्छा लैटिन लैंग्वेज में क्यों लिखते हैं जी? Because Latin क्या है, अब इससे भी एक असर्शन रीजन क्वेश्चन बन सकता है। Biological names are generally written in Latin language because ये डेड लैंग्वेज है, ठीक है। डेड लैंग्वेज का मतलब है ना कि जिसको ऑफिशियली बोला नहीं जाता। ओके, चलो आगे की ओर बढ़ते हैं। In the printed form biological names are written as, अब बताओ अगर तुम प्रिंट कर रहे हो तो बायोलॉजिकल नेम को अपन कैसे लिखेंगे? हम लोग उसको इटैलिक्स में लिखते हैं। अच्छा अंडरलाइन कब करते हैं जी मुन्ना? अंडरलाइन कब करेंगे? जब हम लोग उसको हैंड रिटन तरीके से लिखेंगे। जब हैंड रिटन तरीके से लिखेंगे ना तब उसको अपन अंडरलाइन करते हैं जी, ठीक है। अगला सवाल, when hand written biological names are written as, मैंने कुछ बोला नहीं, तुमने कुछ सुना नहीं। हाँ, अगर अगर मैं अगर हैंड रिटन तरीके से अगर लिखूंगा तो biological names are separately underlined. Separately underline करेंगे ना, साथ में नहीं अंडरलाइन करोगे एकदम। बायोलॉजिकल मतलब मैंगीफेरा को अलग करोगे, इंडिका को अलग से लाइन करोगे। तो एक ये भी बहुत ही प्यारा सवाल है जो कह रहा है ना बच्चों वाला पेपर है, यहीं पे सिली मिस्टेक होता है, साथ में करोगे या तुम उसको सेपरेटली करोगे। अगला सवाल, कौन सा स्टेटमेंट तुम्हारा इनकरेक्ट है? कौन सा स्टेटमेंट तुम्हारा इनकरेक्ट है? ध्यान देना, है बहुत ही प्यारा सवाल, बच्चों को समझ में नहीं आएगा और गलती कर बैठेंगे देखना। हम अब तुमको ये पता होगा कि जब मैं प्रिंटेड फॉर्म में है तो इटैलिक्स में लिखते हैं, और जब मैं हैंड रिटन तरीके से लिखूंगा तो मैं अंडरलाइन करूंगा। देखो तो specific epithet start with a small letter and underline in printed, ये बात तो गलत हो गया ना, ये बात तो एकदम साफ साफ गलत हो चुका है। Because जब हम लोग अंडरलाइन कब करेंगे, जब हम उसको हैंड रिटन तरीके से लिखेंगे तब।
ठीक है, अगला सवाल। अब Linnaean after the botanical name of a plant represent. अब ये लिनिन क्या रिप्रेजेंट कर रहा है? जो लिनिन अपन लिखते हैं ना, मैंगीफेरा इंडिका लिनिन, ये लिनिन क्या रिप्रेजेंट कर रहा है? ये रिप्रेजेंट कर रहा है आपके ऑथर का नाम। ठीक है, अगला सवाल, Mangifera indica is a botanical name of, ये किसका नाम है यार? गुआवा, मैंगो, बनाना, एप्पल, जल्दी बताओ किसका नाम है? ये नाम है मैंगो का, ये गलती नहीं होना चाहिए। अच्छा, the process by which anything is grouped into convenient categories based on some easily observable character, इसे अपन क्या कहते हैं बताइए बच्चों? इसे हम लोग क्या कहते हैं? क्लासिफिकेशन कहते हैं क्या? ओके, किसी भी ऑर्गेनिज्म की जब ग्रुपिंग करना होगा कैरेक्टरिस्टिक्स के बेसिस पर, उसे हम लोग क्या कहते हैं मुन्ना? उसे हम लोग क्लासिफिकेशन कहते हैं। गड़बड़ी हो गया, टेक्सोनॉमिक कैटेगरीज नहीं होंगे। अगला, the process of classification based upon the characteristics of all the living organism can be classified into a different taxa. अब अलग-अलग टेक्सा में क्लासिफिकेशन करना है, मैं क्या बोलूंगा इसे? अलग-अलग टेक्सा में क्लासिफिकेशन करना है ऑर्गेनिज्म का, इसे हम लोग कहते हैं टेक्सोनॉमी कहते हैं। क्या बोलते हैं इसे अपन? टेक्सोनॉमी कहते हैं जी। चलो अगला, अब which of the following represent the taxa. अब कौन यहां पे टेक्सा को रिप्रेजेंट कर रहा है? कौन कौन यहां पे टेक्सा को रिप्रेजेंट कर रहा है बताइएगा ध्यान से। क्या एनिमल्स, मैमल्स, कैट, क्या सेम लेवल पे रिप्रेजेंट कर रहे हैं, अलग अलग लेवल पे रिप्रेजेंट कर रहे हैं? ये सारे के सारे ऑर्गेनिज्म रिप्रेजेंट कर रहे हैं टेक्सा को, क्या सेम लेवल पे या अलग अलग लेवल पे? डिफरेंट लेवल तुम्हारी एनसीईआरटी इस लाइन को लिखती है, अलग अलग लेवल पे। ठीक है, देखो इन्हीं सारे क्वेश्चन से ना मिलके तुम्हारे बड़े सवाल बनते हैं, तो पहले एकदम बेस मजबूत कर लो एनसीईआरटी लाइन वाइज का, उसके बाद अभी अपन करने वाले हैं। अच्छा, the basis of modern taxonomic study is, अब बताओ जो मॉडर्न टेक्सोनॉमिक स्टडी जो अभी हम लोग कर रहे हैं, किसके बेसिस पर उसकी नींव रखी गई है? देखो हम लोग यहां पर एक्सटर्नल और इंटरनल स्ट्रक्चर दोनों लेते हैं, हम लोग स्ट्रक्चर ऑफ सेल लेते हैं, डेवलपमेंट के प्रोसेस को और इकोलॉजिकल इंफॉर्मेशन है ना, और इवोल्यूशनरी रिलेशनशिप को भी अपन यहाँ पे कंसिडर करते हैं जी। यस, आगे की ओर बढ़ो। अच्छा, study of different kind of organism, ये सवाल एकदम अलग है। Their diversity and their relationship among themselves is known as. अगर हमको अलग-अलग प्रकार के ऑर्गेनिज्म को स्टडी करना है, ठीक है, उनके डाइवर्सिटीज के बीच में और उनके रिलेशनशिप के बीच में, ऐसे क्लासिफिकेशन को अपन कहते हैं systematics. Very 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 important. अब तुम लोग यहां पे गलती करना शुरू करोगे, एक एक वर्ड का सिर्फ अंतर होगा यहां पे। अच्छा, अब किस पब्लिकेशन, भाई पब्लिकेशन का नाम क्या था जो उन्होंने बुक लिखा था लीनस ने, उसका टाइटल क्या था?
उसका टाइटल क्या था जी मुन्ना? सिस्टेमा नेचुरे। ये सिंपल क्वेश्चन है, तुम कर लिए रहोगे। अगला question, which of the following is a correct, कौन सा स्टेटमेंट यहां पे करेक्ट है? अब मैं तुमको थोड़ा समय दूंगा, टेक your time, और इसको आइए अटेम्प्ट करते हैं आराम से। अब classification involve the hierarchy of the step in which each step represent a category और रैंक, ये बात एकदम सही है। अच्छा, categories in the classification are known as a taxonomic categories, ये भी बात एकदम सही है। All categories together form the taxonomic hierarchy, ये भी बात एकदम सही है। Each category refers as a unit of classification which is known as a taxon, ये भी बात एकदम सही है। क्या सारे के सारे स्टेटमेंट यहां पे ट्रू है? All are true, done, आगे बढ़ो। अच्छा, which category of the animals have a three pair joint legs, अच्छा तीन पेयर ऑफ जॉइंट लेग्स किसमें मिलते हैं? Three pairs of joint legs, क्या वो हमको इंसेक्ट में देखने को मिलता है? अच्छा, फाइलम का नाम बताओ, फाइलम कौन सा होगा? फाइलम, फाइलम आर्थ्रोपोडा, ठीक है। चलो, all organism of the lowest category of, सबसे लोएस्ट कैटेगरी कौन सा होता है? सबसे लोएस्ट कैटेगरी क्या स्पीशीज है? क्या वो स्पीशीज है? हाँ जी, वो हमारा स्पीशीज है। मजा आ रहा है कि नहीं आ रहा है भाई? मजा आ रहा है, हैं? Scientific name of potato, lion and mango are, भाई पोटैटो, लायन और मैंगो का साइंटिफिक नेम क्या है? देखो पोटैटो का साइंटिफिक नेम है पेंथेरा लियो, लायन का साइंटिफिक नेम है, मैंने यहां पे क्या किया जी भाई, गड़बड़ी कर दिया क्या? हाँ, पोटैटो का पेंथेरा लियो है, कितना अच्छा नाम है, <laughs> कंफ्यूज करवा दिया यार। पोटैटो का सोलेनम ट्यूबरोसम, लायन का पेंथेरा लियो और मैंगो का मैंगीफेरा इंडिका। और कुछ बच्चे मान भी लिए बी इसका आंसर होगा, टीचर ऐसे तुमको कंफ्यूज करता है, हैं? अच्छा, कौन सा स्टेटमेंट यहां पे गलत है? Which of the following statement is wrong, कौन सा स्टेटमेंट गलत है? कुछ लोग मान भी लिए। देखो, each genus has only one specific epithet, नहीं सर, एक जीनस के ना एक से अधिक आपके स्पेसिफिक एपिथेट हो सकते हैं जी, तो ये तुम्हारा एक गलत हो गया। ये दिख रहा है कि तुमने कितना अच्छा एनसीईआरटी पढ़ा हुआ है। आ जाओ, which of the following is a specific epithet of Panthera. अब पेंथेरा के सर कौन कौन से स्पेसिफिक एपिथेट है? भाई स्पेसिफिक एपिथेट का मतलब है स्पीशीज। क्या लियो हो सकते हैं क्या? क्या टिग्रिस हो सकता है क्या जी? ओके, ये पेंथेरा नहीं है, ये पैराडस है, ये थोड़ा सा टाइपिंग एरर है, ये पैराडस है, पैराडस है। ओके, आ जाओ जी, ऑल ऑफ दिस, तो लियो, टिग्रिस, पैराडस सारे के सारे इसमें आ जाएंगे जी। ओके ठीक है, आगे की ओर बढ़ो। कौन है, which of the following is not a specific epithet for Solanum? कौन यहां पे सोलेनम का स्पेसिफिक एपिथेट नहीं होगा? तो पैराडस नहीं होगा ना, ये किसका है? ये तुम्हारा पेंथेरा का है, ये पेंथेरा का है, पेंथेरा पैराडस, सोलेनम ट्यूबरोसम, बेलोंगिना और निग्रियम। आ जाओ, cats are included in which genus? Cats, बिल्ली किस जीनस में आएगी? पेंथेरा, फेलिस, मैंगीफेरा या पेच्यूना, और धतूरा वाली फैमिली। तो फेलिस में आएगी ना, फेलिस। अच्छा, group of related genera with still less number of similarities. अच्छा, group of related genera will form what? Group of genera will form what? Will form species. हाँ या ना? ओके, ये आपके स्पीशीज बनाएंगे, बनाएंगे, ध्यान देना यहाँ पे, नहीं नहीं नहीं, मैं यहाँ पे गलत बता दे रहा हूं, ठीक है, दिमाग लगाओ यहाँ पे, दिमाग क्या होगा बेटा? फैमिली होगा, वो फैमिली होगा, वो होगा फैमिली। क्योंकि ना बच्चे तुम यहां पे गलती करते हो, group of, group of genera will form the family, because पहले स्पीशीज आता है, उसके बाद जीनस आएगा, उसके बाद फैमिली आएगा। तो फैमिली क्या है? कुछ भी नहीं बल्कि group of, okay, group of related genus, ठीक है, फैमिली, डन, ओके, ठीक है, हम्म, आ जाओ जी। तो उसके लिए मैं कह रहा हूं कि अपने कंसेप्ट में क्लैरिटी रखो, आगे बढ़ो। Families are characterized on the basis of which feature? अब बताओ फैमिलीज को हम लोग ने किस बेसिस पर कैरेक्टराइज किया है? बेसिस ऑफ कैरेक्टरिस्टिक्स क्या क्या है? वेजिटेटिव एंड रिप्रोडक्टिव, ये तुम्हारी एनसीईआरटी में लाइन लिखा हुआ है क्या? यस, चलो आगे की ओर बढ़ो। Which of the following comes under the family Solanaceae? Family Solanaceae में कौन कौन आता है बताइएगा। अब इस, ये सारे जेनेरा है क्या? सोलेनम हो गया, धतूरा हो गया, पेट्यूनिया हो गया, क्या ये सारे के सारे क्या हैं? ये सारे के सारे तुम्हारे जेनेरा हैं, ये सारे के सारे तुम्हारे जेनेरा हैं। तो group of related genera will form what? Family. यहीं पे रिवाइज कर लो, याद कर लो, ठीक है। अगला सवाल, the family Felidae consist of genus. अब बताइए फैमिली फेलिडिया में कौन कौन आएगा? फेलिडिया में तुम्हारे पेंथेरा आते हैं क्या? तभी तो बोलते हैं ना मौसी है, बिल्ली मौसी है, ठीक है, आ जाओ। और फेलिस, because Panthera genus और फेलिस जीनस जो है वो सेम फैमिली फेलिडिया से बिलोंग करते हैं। हम्म, अगला सवाल, अब leopard and cat belong to the family. अब बताओ लेपर्ड और कैट, अब लेपर्ड तुम्हारा क्या पेंथेरा और कैट फेलिस, किस फैमिली से दोनों बिलोंग करेंगे? सर ये दोनों एक ही फैमिली से बिलोंग करेंगे, फेलिडिए।
ठीक है, तो नन ऑफ दिस हो जाएगा इसका आंसर। इसका आंसर क्या होगा जी मुन्ना? नन ऑफ दिस हो जाएगा जी। ठीक है, आइए अगला सवाल लेते हैं। डॉग किस फैमिली से बिलोंग करता है? Dog, dog Hominidae. Sir mummy मेरे को कुत्ता बोलती है। <laughs> नहीं, ठीक है, डॉग जो है ना वो कैनिडे फैमिली से बिलोंग करते हैं जी। जो कैट होता है वो तुम्हारे फेलिडे फैमिली से बिलोंग करता है जी। ठीक है, आ जाओ अगला। Which of the following categories based on the number of similar characters? एक बहुत ही इंपॉर्टेंट लाइन आ गया एनसीईआरटी का। Which of the following categories based on the number of similar characters? Similar characters भाई जीनस क्या होता है? Group of related genera will form the family and group of related species will form the genus. तो सारे के सारे कैरेक्टर सेम ही होते हैं क्या? सारे के सारे कैरेक्टर तुम्हारे स्पीशीज लेवल पे हो, जीनस लेवल पे हो या फैमिली लेवल पे हो, सेम ही होते हैं। अच्छा, जैसे जैसे अपन ऊपर बढ़ रहे हैं, किंगडम तक जा रहे हैं, तो कैरेक्टर कम हो रहा है या बढ़ रहा है? तो कैरेक्टर कम होता है। तो सबसे अधिक कैरेक्टर कहां पे मिलेगा? स्पीशीज लेवल पे मिलेगा, और सबसे कम कैरेक्टर तुमको किंगडम लेवल पे मिलेगा, ध्यान रखना। आ जाओ, which of the following category is based on the aggregates of the characters? ये सवाल अलग हो गया अभी, ये था न, आ, क्या कहते हैं, based on the number of similar characters. अब ये एग्रीगेट्स ऑफ कैरेक्टर के बारे में पूछ रहा है, अलग अलग कैरेक्टर के बारे में भी बात हो रही है। कौन है वो? वो है तुम्हारे पास ऑर्डर, वो है तुम्हारे पास ऑर्डर। ध्यान रहेगा, अगर सिमिलर कैरेक्टर के बारे में बात होगी तो genus, species, family, aggregates character के बारे में बात होगी तो ऑर्डर। सोच समझ के टिक कर देना। आ जाओ, plant order Polemoniales is a categorised on the basis of, अब ये भी तुम्हारी एनसीईआरटी में लिखा हुआ है, अब ये भी तुम्हारी एनसीईआरटी में लिखा हुआ है, बताइएगा प्लांट ऑर्डर जो पॉलीमोनियल्स है उनको किसके बेसिस पे कैरेक्टराइज किया गया है? On the basis of floral character. पूरी एनसीईआरटी खुल गई है तुम्हारे आंखों के सामने। आ जाओ, which of the following family comes under the order Polemoniales? कौन कौन सी फैमिली आती है पॉलीमोनियल्स के अंडर? क्या कॉन्वोलेसी फैमिली आती है, पोइसी फैमिली आती है और तुम्हारी सोलेनेसी आती है क्या? मुन्ना ये पोइसी नहीं आती है, ओके, तो कॉन्वोलेसी और तुम्हारे पास सोलोनेसी फैमिली आती है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ठीक है, आराम से करो, टेक अ टाइम, आराम से समझो इसको। अगला सवाल, कार्निवोरा is a, अब ये कार्निवोरा क्या होता है यार? ये कार्निवोरा क्या है? ऑर्डर है कि फैमिली है? रटना मत। कार्निवोरा ये क्या है? ये तुम्हारा ऑर्डर है, दिस इज द ऑर्डर, है ना। तुम इसको ऐसे याद कर लो, चिकन खाने का मैं तुमको ऑर्डर दे रहा हूं, वेज खाने का मैं तुमको ऑर्डर दे रहा हूं, ठीक है, ऐसे याद कर सकते हो सवाल अगर आ गया तो। Dog and cat belong to the order. अब कुत्ते बिल्ली कौन से ऑर्डर से बिलोंग करते हैं, थोड़ा बताइएगा। कुत्ते बिल्ली ये कार्निवोरा है क्या? मतलब ये लोग भाई एकदम, भाई मेरे घर में डॉग है ना, उसको ना वेज तुम दे दो खाएगी नहीं वो, डेली उसको ना लेग पीस चाहिए। कार्निवोरा एकदम प्योर ब्रीड है कार्निवोरा का। आ जाओ, which genus come under the order Carnivora, कौन सा जीनस तुम्हारे कार्निवोरा में आएगा? अब देखो ना, फेलिस, भाई बिल्लियां भी क्या करती, चूहे पकड़े खाती हैं। पेंथेरा, ये तो सीधा हिरन को पकड़े खाते हैं ये लोग, ठीक है। तो बोथ वन एंड टू। क्वेश्चन का तुमको गहराई समझ में आ रहा है, किस लेवल पे क्वेश्चन पूछा गया है? आ जाओ, which taxonomic category include the related orders. अब ऑर्डर को कौन कंटेन कर रहा है? Which taxonomic category includes the related order. दिमाग लगाइए, क्या वो तुम्हारा क्लास होगा, है ना? तो वो तुम्हारे पास क्लास होगा जी। अगला, which of the following comes under the order Carnivora. अब कार्निवोरा में कौन कौन आएगा जी? मतलब कैट आएगी, डॉग आएगी और लायंस आएंगे। आएंगे ये सारे के सारे लोग। आगे बढ़ो, हाईएस्ट कैटेगरी पूरे टेक्सोनॉमी का कौन सा है? सबसे ऊपर, सबसे ऊपर कौन आएगा? सबसे ऊपर हाईएस्ट कैटेगरी। हाईएस्ट में तुम्हारे किंगडम आएंगे क्या? किंगडम, किंगडम, ठीक है। आ जाओ जी, order primates and order Carnivora comes under which class. अच्छा, ये लोग किस क्लास में आते हैं? ये लोग किस क्लास में आते हैं? क्या तुम्हारे प्रीमेट्स भी मैमल्स होते हैं और कार्निवोरा भी मैमल्स, जैसे कुत्ते बिल्ली क्या है? They are all the mammals, ठीक है। तो they both are mammals. Very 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 important question, ठीक है, समझ में आया? अगला सवाल बढ़ते हैं। अच्छा, which of the following comes under the class Mammalia. अब मैमल्स में यहां पे कौन कौन आ रहा है? मैमल्स में क्या गोरिल्ला तुम्हारा मैमल्स होता है? Yes sir. गिबॉन मैमल्स होती हैं, कैट, डॉग और मंकी सारे के सारे तुम्हारे मैमल्स है ना, ये सारे के सारे तुम्हारे मैमल्स हैं। तो मैमल क्या है? ये क्लास है, ठीक है। ऑर्डर क्या होंगे जी? प्रीमेट्स हो सकता है ऑर्डर, कार्निवोरा ये तुम्हारा ऑर्डर हो सकता है जी। आ जाओ, tiger and cat belongs to, अब ये थोड़ा बहुत इंपॉर्टेंट है, very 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 important question, five star question है एकदम, दिमाग लगाना इसमें। अब टाइगर और कैट सेम जीनस से तो बिलोंग नहीं करेंगे भाई, टाइगर का जीनस पेंथेरा है, कैट का जीनस फेलिज है, तो काट दो। सेम फैमिली से बिलोंग कर रहे हैं क्या? फेलिडिए। अच्छा, सेम ऑर्डर से बिलोंग कर रहे हैं क्या? कार्निवोरा। और सेम क्लास से बिलोंग कर रहे हैं क्या ये लोग? मैमेलिया। तो बी, सी और डी तुम्हारा करेक्ट हो जाएगा, बी, सी और डी तुम्हारे पास करेक्ट हो जाएगा। क्या बोलती जनता, सही जा रहे हैं अपन, सही कर रहे हैं? तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ गया जी। चलो, which of the following belong to the order primates.
कौन यहां पे ऑर्डर प्रिमेट से बिलोंग कर रहा है? ऑर्डर प्रिमेट्स। अब देखो ह्यूमन क्या प्रिमेट्स होता है? गिबॉन और गोरिल्ला, ये सारे के सारे लोग क्या हैं जी मुन्ना? ये सारे के सारे आपके प्रिमेट्स हैं, ठीक है। ये सारे के सारे आपके क्या है जी मुन्ना? हाँ प्रिमेट्स हैं। चलो आगे बढ़ते हैं। अब in the plants division taxonomic category division is equivalent to which category of the animal. अब बताओ प्लांट्स में अपन डिवीजन पढ़ते हैं, एनिमल्स में डिवीजन के इक्विवेलेंट क्या होता है बताइए? एनिमल्स में डिवीजन के इक्विवेलेंट क्या होगा? फाइलम होगा, फाइलम आपका होता है जी। चलो अगला सवाल, which of the following belong to the phylum Chordates? Munna phylum Chordata से कौन बिलोंग करता है? फाइलम कोडेटा से बताइएगा। क्या फिशेस आएंगे तुम्हारे chordates, amphibians, bird and mammals, ये सब के सब तुम्हारे किससे बिलोंग करेंगे जी मुन्ना? फाइलम कोडेट से बिलोंग करेंगे। अगला सवाल आ जाओ। Which you are doing are in the exemplar और सेल्फ मेड क्वेश्चन? नहीं नहीं नहीं, सारे के सारे सेल्फ मेड क्वेश्चन है बाबू, सबके सब questions are self made questions. अभी exemplar अपन पीछे करेंगे, आगे करेंगे। Which of the following is a characteristics of phylum Chordates? A spamming मत करो प्लीज। यहां पे फाइलम कोडेट्स का फीचर क्या है? फाइलम कोडेट्स का तो presence of notochord, dorsal hollow nerve cord होता है। सी नहीं बोल, नहीं नहीं सी नहीं होगा, सी नहीं होगा बेटा, ए होगा, क्योंकि डॉर्सल हॉलो न्यूरल सिस्टम होता है, डॉर्सल हॉलो न्यूरल सिस्टम होता है। तो ये भी सवाल एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन गया। अगला सवाल, किंगडम प्लांटिए कंप्राइजेस ऑफ। अब किंगडम प्लांटिए पे कौन कौन आएगा? All the plant from the single division या all the plant from the different divisions. NCERT की core line, all the plant from the different division will form the kingdom Plantae. अलग अलग डिवीजन है ना, कौन कौन सा है? अलगे, ब्रायोफाइट्स, टेरिडोफाइट्स, फिर जिम्नोस्पर्म और तुम्हारे एंजियोस्पर्म्स। गेटिंग it? तो अलग अलग divisions, very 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 important. अगला सवाल, कौन सा स्टेटमेंट तुम्हारा यहां पर ट्रू है? अब थोड़े से क्वेश्चन का लेवल बढ़ने जा रहा है, तैयार हो? क्वेश्चन का लेवल अब थोड़ा बढ़ने जा रहा है, आ जाओ सुनो। हाँ पीडीएफ मिल जाएगा। From moving toward the higher taxonomic category number of common characteristics goes on decreasing. बात सही है क्या? जब तुम नीचे से ऊपर जा रहे हो तो कॉमन कैरेक्टर कम हो रहा है, ये बात सही है। Lower the taxa, lower the taxa more are the characteristics, ये भी बात सही है। That member within the taxon share, जितना नीचे टेक्सा होगा उतना ज्यादा कैरेक्टर्स होंगे। Higher the taxa greater is the difficulty of determining the relationship, ये भी बात एकदम सही है सर। अच्छा, lowest taxa is a genus, बिल्कुल नहीं, स्पीशीज है वो। तो ए बी और सी मेरे पास करेक्ट होगा, ए बी और सी मेरे पास ट्रू होगा। अगला सवाल, अब correct order of taxa in the plants, बेटा ये तो पीवाईक्यूज में भी पूछा गया सवाल है।
ये तो पीवाईक्यूज में पूछा हुआ सवाल है, पीवाईक्यूज में बताइएगा प्लांट्स के लिए, फॉर द प्लांट क्या होगा? Species, genus, family, order, class, division आएगा। अब यहां पे डिवीजन आएगा, डिवीजन आएगा, नॉट अ फाइलम। फाइलम किसके लिए अपन यूज करेंगे? हम लोग एनिमल्स के लिए यूज करेंगे। जिसने वन पे टिक किया है कृपया अपनी आंखों पर पानी मारिए, बैठ के पढ़ाई कीजिए, सो के ना टेस्ट मत दिया करो, ठीक है। आ जाओ अब, अब यहां पे मैच द कॉलम, जोड़ी मिलाना है अभी। मैन, वीट, मैंगो और हाउस फ्लाई, कर लोगे? कर लोगे? आ जाओ देखते हैं। जो मैन है मुन्ना, उसका साइंटिफिक नेम क्या होगा? Homo sapiens, wheat Triticum aestivum, mango Mangifera indica और हाउस फ्लाई मस्का डोमेस्टिका। तो option C would be the correct option. अगला सवाल, अब फैमिली, अब आपको फैमिली के बारे में यहां पे पूछा हुआ है, फैमिली के बारे में मैन, वीट, मैंगो और तुम्हारे हाउस फ्लाई, कर लोगे? आज तो थोड़ा सा जोड़ी मिलाते हैं यहाँ पे। मैन के लिए क्या होगा? होमिनिडे, वीट के लिए पोइसी, फॉर मैंगो एनकेडेशिया और हाउस फ्लाई तुम्हारा मस्कीडिया, इसके लिए भी सी हो जाएगा। चलो फिर कॉमन नेम और ऑर्डर के ऊपर जोड़ी मिलाओ, कॉमन नेम और ऑर्डर। मैं हट जाऊं क्या? सुनो, मैंगो तुम्हारे पास, सॉरी मैन जो है वो तुम्हारे पास प्रीमेट होंगे, वीट तुम्हारे पोल्स हैं क्या, मैंगो सेपेंडाइल्स हैं और हाउस फ्लाई तुम्हारा डिप्थेरा है, सी। अच्छा, अब कॉमन नेम और तुम्हारे पास क्लास, कॉमन नेम और क्लास। सुनो, मैन मैमेलिया, वीट क्या होगा जी? डाइकॉट है या मोनोकॉट है? सर वीट तुम्हारा मोनोकॉट है, मैंगो डाइकॉट है और हाउस फ्लाई तुम्हारा इंसेक्ट होता है जी, ठीक है। आ जाओ, सिंपल क्वेश्चन है। अब कौन यहां पे रॉन्ग है? Which of the following is a wrong? बहुत ही प्यारा सवाल, दिमाग लगाना है इसमें। अब मस्का डोमेस्टिका तुम्हारे पास फाइलम आर्थ्रोपोड से बिलोंग कर रहा है क्या? फाइलम का नाम आर्थ्रोपोड होगा। होमोसेपियन, भैया मैमल तुम, मैमेलिया तुम्हारा फाइलम नहीं होता है, ये तो क्लास है ना, ये क्लास है तो ये काट दो, बी वाला कट गया। मैंगीफेरा इंडिका, वैसे तो ये भी कट जाएगा ना, बिकॉज एक काम करेंगे ना, अगर अपन बात करेंगे मैंगीफेरा इंडिका के बारे में ना, ये तो इक्विवेलेंट है ना, ये तो इक्विवेलेंट होता है, ये इक्विवेलेंट है डिवीजन के इक्विवेलेंट, ये सही होगा तुम्हारे पास, ठीक है। आ जाओ, ट्राइटिकम एसिटिवम, ये तुम्हारे डाइकॉट्स, अब ये डाइकॉट क्या है तुम्हारा, ये भी तुम्हारा क्लास में आ गया क्या, ठीक है। तो यहां पे बी और डी तुम्हारे पास इनकरेक्ट है, बी और डी, बी और डी तुम्हारा इनकरेक्ट है जी। सर आप टाइम नहीं देते हो, मैं टाइम नहीं दे रहा हूं क्या? मैं कह रहा हूं कि तुम ओएमआर लेकर बैठो, तुम कितना टाइम लगाओगे यार, तुम्हारे पास टाइम है ना मात्र पांच से दस सेकंड का होगा एक एक सवाल करने के लिए।
चलो शुरू किया जाए अभी असर्शन रीजन। आइए let's start with assertion reason वाला क्वेश्चन। शुरू करें, शुरू करें, यस, आइए शुरू किया जाए। अब तहलका शुरू होने जा रहा है। Assertion, a group of closely, a group of closely related families forms a order. हाँ भाई, फैमिलीज मिलके ना ऑर्डर बना रही है। Reason, the families of an order shows a close resemblance in the certain fundamental features and also an evolutionary trend. Yes sir, भाई group of families will form the order. तो असर्शन और रीजन दोनों के दोनों करेक्ट, और रीजन प्रॉपर्ली समझा भी रहा है असर्शन को। ओके यस, असर्शन और रीजन दोनों तुम्हारे करेक्ट हैं जी। अगर मैं अगर तुमको 30 और 35 सेकंड अगर दूंगा तो हमारे डेढ़ घंटे में 60 सवाल होंगे। अगला, अब growth can not be taken as a defining property of the living organism. ठीक है, non living object also grow if we take a increase in body mass as a criteria for the growth. बताइए, नॉन लिविंग ऑर्गेनिज्म तुम्हारा डिफाइनिंग प्रॉपर्टी नहीं होता है लिविंग ऑर्गेनिज्म का, बिकॉज नॉन लिविंग ऑब्जेक्ट के लिए हम लोग इंक्रीज इन बॉडी मास को कंसिडर करते हैं। असर्शन और रीजन दोनों करेक्ट है और रीजन प्रॉपरली समझा भी रहा है कि क्यों नहीं लेते हैं। आ जाओ, अब असर्शन कह रहा है lower the taxa more are the characteristics that members within the taxon share, higher the taxa lesser is the difficulty. ये लाइन हम लोगों ने अभी पीछे पढ़ा हुआ था, जितना ऊपर टेक्सा का डिफिकल्टी क्या होता है मुन्ना, डिफिकल्टी ज्यादा होता है ना। तो असर्शन तो ट्रू है लेकिन रीजन तुम्हारा यहां पे गलत हो चुका है। तो क्या होगा इसका आंसर 81 का C would be the correct option. ठीक है, अगला सवाल, असर्शन क्या कह रहा है, consciousness is considered as the defining property of the living organism. All organism from the prokaryote to most eukaryote can sense and respond to the environmental stimuli. दिमाग लगाओ, बात सही है सर। कॉन्शियसनेस तुम्हारा डिफाइनिंग प्रॉपर्टी होता है बिकॉज प्रोकैरियोट से लेके सारे यूकैरियोट्स तक तुम्हारे क्या करते हैं जी, सेंस कर सकते हैं। तो असर्शन भी करेक्ट है, रीजन भी करेक्ट है और रीजन प्रॉपर्ली समझा भी रहा है। क्लियर है, क्लियर है। अगला सवाल, अब मैच द कॉलम करना है अपने को। चलो दिमाग लगाते हैं, अभी साथ में करते हैं। फैमिलीज, यहां पे फैमिली कौन होगा जी मुन्ना? फैमिली, फैमिली तुम्हारे पास है सोलेनेसी। और नहीं नहीं, सवाल अलग हो गया है, सवाल एकदम अलग है, सवाल अलग है। यहां पे वन दिया हुआ है तो यहां पे वन क्या है, ट्यूबरोसम। तो ट्यूबरोसम तुम्हारे पास क्या होता है, ट्यूबरोसम तुम्हारे पास स्पीशीज होता है। उल्टा है मैच द कॉलम, ये उल्टा है मैच द कॉलम। उसके बाद पॉलीमोनियल्स, ये तुम्हारा ऑर्डर होता है क्या, क्योंकि नीट कभी कभी ऐसे खेल सकता है क्वेश्चन तुम्हारे साथ। सोलेनम, ये तुम्हारा जीनस है क्या, ये तुम्हारा जीनस है। प्लेंटीए, ये तुम्हारा किंगडम है, और सोलेनेसी ये तुम्हारी फैमिली है जी। तो फिफ्थ का तुम्हारा ए होगा जी।
कैसा लगा सवाल? ये सवाल कैसा लगा? ठीक है, मस्त। आ जाओ अगला सवाल। अब हमारे पास मैच the column करना है मुन्ना। फंगस, प्लेनेरिया। अच्छा प्लेनेरिया में तुम्हारे पास क्या होगा जी? रीजनरेशन होगा। प्लेनेरिया में रीजनरेशन होगा जी। ओके, प्लेनेरिया में रीजनरेशन, तुम्हारा बी से आंसर ही आ जाएगा, डी होगा। हम्म, आ जाओ हम लोग और भी मिला लेते हैं। फंगस में क्या होगा जी मुन्ना? असेक्सुअल जो मेरे बर्ड्स हैं, स्पोर्ट्स हैं, उनसे रिप्रोड्यूस करेगा। फिलामेंटस अलगे कौन होगा? फ्रेगमेंटेशन, और ईस्ट तुम्हारा बडिंग शो करता है जी। आ जाओ जी। In which of the following option the two given taxonomic category are correctly matched with their organism? Correctly matched, correctly matched, ध्यान देना मुन्ना, करेक्टली मैच्ड। अब डिप्थेरा एंड फेलिडिए, क्या ये दोनों मस्का से बिलोंग कर रहा है? बिल्कुल भी नहीं। करेक्ट होगा ये। सोलेनेसी फैमिली और पॉलीमोनियल्स, ये ऑर्डर धतूरा से बिलोंग करेंगे, ये धतूरा से बिलोंग कर रहे हैं, बात एकदम सही है, एकदम सही है जी। ठीक है, आ जाओ अगला सवाल देख लो। मैच the column कह रहा है division, class, order and family. देखो जो तुमको क्वालिटी ऑफ MCQs यहां पे मिल रहा है ना, देख लेना, बहुत मजा आएगा। डिवीजन, सोचिए थोड़ा थोड़ा दिमाग लगाइएगा यहाँ पे। देखो डिवीजन तुम्हारे पास एंजियोस्पर्म है, यहाँ पे क्लास क्या है? इंसेक्टा, और ऑर्डर कौन सा है? प्रीमेट, और फैमिली यहाँ पे क्या है जी मुन्ना? पोइसी। ठीक है, अगला सवाल बी। अच्छा एक और एक मैच the column आ गया, अब दबा के मैच the column करेंगे। अब फैमिली यहां पे कौन होगा? यहां पे फैमिली कौन होगा जी? फैमिली तुम्हारा सोलेनेसी होगा, फैमिली तुम्हारा सोलेनेसी होगा, तुम्हारा एक से आंसर आ रहा है क्या? किंगडम क्या कौन होगा? किंगडम तुम्हारा प्लेंटी है। ऑर्डर क्या होगा जी? ठीक है, order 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 Polemoniales, और स्पीशीज तुम्हारा सोल आ, नहीं नहीं स्पीशीज तुम्हारे पास क्या होगा? ट्यूबरोसम, और जीनस तुम्हारे पास होगा सोलेनम, ऑप्शन नंबर बी। अगला match the column, column one and column two, family, order, class and phylum. आइए जोड़ी मिलाते हैं अभी इसका भी। Family Hominidae, order Primates, class Mammalia and phylum Chordata, answer B. Question का लेवल कैसा लग रहा है? ठीक लग रहा है? अच्छा एक अभी थोड़ा सा हायर लेवल पे बढ़ रहे हैं अपन। सवाल कह रहा है, मैं थोड़ा सा जूम कर दे रहा हूं यहाँ पे, select the correct combination of the statement A to D regarding the taxonomic hierarchy. और कौन सा स्टेटमेंट आपका यहां पे करेक्ट है, आपकी करेक्ट स्टेटमेंट कौन से हैं वो आपको बताना है जी, करेक्ट स्टेटमेंट। अब सुनो, as we go from species to kingdom the number of common character goes on decreasing, ये बात एकदम सही है। Lower the taxa more the characteristics, yes sir. Higher the category greater is difficulty, ये भी बात एकदम सही है। Kingdom Plantae comprises all the plant from the various phyla, various division ना, ओके यस, चलो न्यू एनसीईआरटी से लो ना क्वेश्चन। ये न्यू एनसीईआरटी नहीं है क्या? ये न्यू एनसीईआरटी नहीं है बच्चों, ये ऐसा मत क्या करो यार तुम। अच्छा, अब कौन सा स्टेटमेंट यहां पे करेक्ट है, यहां पे कौन सा स्टेटमेंट तुम्हारे करेक्ट है? अब देखो, growth can not be taken as a defining property of the living organism. अभी प्रैक्टिस सेशन है, समझ के कारण ये आप भगा रहे हो, मैं भगा रहा हूं क्या? अरे यार तुम समझो ना यार, प्रैक्टिस सेशन क्या होता है यहाँ पे। मैं एक एक ऑप्शन तुमको समझा रहा हूं कि वो क्यों गलत है। पहली बार कर रही हो क्या प्रैक्टिस यार, ऐसा मत क्या करो बाबू लोग। सुनो, growth can not be taken as a defining property of living organism, ये बात एकदम सही है। Growth occurs due to the synthesis of the protoplasmic and apoplastic substance. देखो ग्रोथ जो होता है मुन्ना, वो किसके वजह से, इंटरनल ग्रोथ में तुम्हारे सेल्स की ग्रोथ की वजह से होगा जी, तो एपोप्लास्टिक और तुम्हारे पास प्रोटोप्लाज्मिक ग्रोथ की वजह से होता है जी। In the unicellular organism reproduction is not synonymous with growth, ये बात इनकरेक्ट है, सिनोनिमस होता है। In majority of higher animals and the plant growth and reproduction are mutually exclusive event, ये स्टेटमेंट एकदम करेक्ट है। मतलब जो सी वाला स्टेटमेंट है ना यार, वो तुम्हारा गलत है, है ना। अब हायर प्लांट्स में क्या होता है, वो तुम्हारे म्यूचुअली एक्सक्लूसिव इवेंट होते हैं क्या? अब कौन सा स्टेटमेंट तुम्हारा यहां पे गलत है, कौन सा स्टेटमेंट तुम्हारा यहां पे गलत है, ध्यान देना। Lower the taxa more the characteristics that the member within the taxon share, ये बात एकदम सही है। Order is the assemblance of the genera, order क्या होता है, असेंबलेंस ऑफ फैमिली, फैमिलीज। काट दो इसको फटाफट, यहीं पे कट गया ये। इसके बाद क्या होगा जी, cat and dogs are included in same family Felidae, बिल्कुल नहीं, कैट बिलोंग करता है फेलिडिया से, डॉग बिलोंग करेगा फैमिली कैनिडिया से। आ जाओ, तुम्हारा आंसर ही आ गया यार, टू और थ्री तुम्हारा यहाँ पे इनकरेक्ट है। Binomial nomenclature was introduced by the Carolus Linnaeus. आ जाओ, अब among the following select the correct statement, कौन सा स्टेटमेंट तुम्हारा यहाँ पे करेक्ट है, करेक्ट स्टेटमेंट। अब in majority of higher plants and animal growth and reproductions are mutually exclusive event, बात सही है sir. In non living object growth is accumulation of the material on the surface, ये भी बात सही है। An isolated metabolic reaction outside the body of an organism performed in test tube is neither a living or nor a non-living, ये भी बात सही है। All organism from the prokaryote to most complex eukaryote can sense and respond to the environmental cues, ये बात सही है। तो ए, बी, सी और डी तुम्हारे सारे के सारे स्टेटमेंट यहाँ पे करेक्ट है। देखो ऐसे ही सवाल ना तुमको कंपटीशन से बाहर करने के लिए दिए जाएंगे, टाइम लगने वाला है, दिमाग इसमें तुम्हारा खर्चा होने वाला है। और जिस बच्चे ने अगर इसको बोला कि छोड़ो यार मैं तो बाद में करूंगा इसको, हो गया काम खत्म, Assertion, in a single celled organism we are not very much clear about the uses of this two term growth and reproduction. ये बात सही है क्या? हम लोग को सर क्लियरली हम लोग यूनिसेलुलर में डिफाइन नहीं कर पाते कि ग्रोथ क्या है और रिप्रोडक्शन क्या है जी। In unicellular organism like bacteria, unicellular algae, amoeba, growth is synonymous with the reproduction. Increase in mass of the cell, नहीं sir, increase in number of the cell. Assertion true है बट रीजन फॉल्स है। तुमने पढ़ा नहीं, मास ऑफ द सेल नहीं, number of the cells. Unicellular organism में क्या होता है, जब नंबर बढ़ेगा सेल का तभी तो वो डिवाइड करेगा ना। कितने लोगों का ये सवाल गलत हो गया? कितने लोगों का ये सवाल गलत हो चुका है बताओ, कमेंट सेक्शन में भरो यार थोड़ा, देख लो। अगला सवाल, अच्छा, reproduction can not be all inclusive defining characteristics of all the living organism. Reproduction क्या तुम्हारा डिफाइनिंग प्रॉपर्टी नहीं हो सकता। There are many organism that do not reproduce like mules, sterile worker bees and infertile human couples. अब बताइए, तो असर्शन और रीजन दोनों करेक्ट है और रीजन प्रॉपर्ली एक्सप्लेन भी कर रहा है। रिप्रोडक्शन डिफाइनिंग प्रॉपर्टी इसके लिए नहीं है because ये लोग रिप्रोड्यूस नहीं कर रहे हैं। अगला, the isolated metabolic reaction in vitro are not living thing but surely a living reactions. Okay, आ जाओ। उसके बाद metabolism is the defining feature of all the living organism without any exception. क्या बात सही है? अगर तुम देखोगे तो असर्शन और रीजन दोनों एकदम सही है, लेकिन रीजन प्रॉपरली एक्सप्लेन नहीं कर रहा है। रीजन क्या बता रहा है कि भाई मेटाबॉलिज्म तुम्हारा डिफाइनिंग फीचर होता है सारे लिविंग ऑर्गेनिज्म का, उसको एक्सप्लेन नहीं कर रहा है ये। अब असर्शन में क्या बोला गया है ना कि जो अगर हम लोग आइसोलेटेड मेटाबॉलिक रिएक्शन करेंगे तो वो लिविंग थिंग नहीं है, बट बट की लिविंग रिएक्शन होगा वो। हमारा option number B would be the correct. Okay Kavya, ठीक है। Assertion, we need a nomenclature to study the living organism. अच्छा, local name vary from place to place which creates a confusion, जो कि तुमको अभी हो गया है। देखो हम लोग यहाँ पर नॉमेनक्लेचर क्यों पढ़ते हैं? ऑर्गेनिज्म को स्टडी करने के लिए, और लोकल नेम तुम्हारा कंफ्यूजन क्रिएट करता है, इसके लिए अपन ने साइंटिफिक नेम बनाया है। अच्छा, wheat, rice, cat, dog, mammals, plant, animals are taxa which we use to study the living organism. ये सारे के सारे टेक्सा है क्या? The scientific term of taxa is category, गलत हो गया। The scientific term of the category is taxa, उल्टा हो गया है ना, वाइस वर्सा हो गया। Scientific term of taxa is category क्या होता है यार? The scientific term of category is taxa, ठीक है। तो रीजन गलत हो गया लेकिन असर्शन तुम्हारा ट्रू है। भाई देखो जहां जहां पे गलती हुआ है ना यार, उसको तुमको रेक्टिफाई करना है, क्योंकि तुमको पता है ना कि पिछली बारी रिप्रोडक्शन में कैसे सवाल पूछे हुए थे, एक वर्ड के डिफरेंस की वजह से पूरा क्वेश्चन का पैटर्न बदल गया था। आ जाओ, assertion, animals, mammals and dog are all taxa, they represent the taxa at the different level. बताइए थोड़ा, तो ये सारे सारे तुम्हारे टेक्सा है और ये अलग अलग लेवल पे रिप्रेजेंट कर रहे हैं। अच्छा, ये सारे के सारे टेक्सा है, उसका रीजन कुछ और होना चाहिए ना, क्यों? क्योंकि सारे तुम्हारे ग्रुप ऑफ ऑर्गेनिजम्स हैं, तो रीजन प्रॉपरली समझा नहीं पा रहा है असर्शन को, तो option B would be the correct. Assertion और रीजन दोनों अपने अपने जगह पर सही है, बट रीजन समझा नहीं रहा है असर्शन को। अच्छा, assertion, characterization, identification, classification and nomenclature are the process that are the basic to the taxonomy. ये बात एकदम सही है। Structural, developmental and ecological information of an organism is important for the taxonomic study. हाँ सर, ये भी सही है। असर्शन और रीजन दोनों ट्रू है, लेकिन रीजन है ना अभी भी कोई रिलेशन नहीं बैठा पा रहा है, है ना। तो option number B would be the correct option. अच्छा, अगला सवाल, अगला सवाल। अब तुमको समझ में आ रहा है ना, देखो जिसने अगर एनसीईआरटी पढ़ा होगा ना तो उसको रिलेशन बैठाने में टाइम नहीं लगेगा। अच्छा हाँ यार, वो तो रिलेशन बैठ ही नहीं रहा है। द अर्लीएस्ट क्लासिफिकेशन किधर गया भाई? The earliest classification were based on the use of various organism. In early days human beings need to find a source for their basic need of the food, clothing and shelter. बताइए थोड़ा, असर्शन और रीजन करेक्ट और रीजन प्रॉपर्ली समझा रहा है। तो पहले की क्लासिफिकेशन में तुम्हारे पास यूज और डिसयूज के बेस पे क्लासिफिकेशन क्या करते थे? तो ऑर्गेनिज्म पहले वाले कैसे डिसयूज और यूज के बेस पे क्लासिफिकेशन करते थे? फूड, क्लोथिंग और शेल्टर के लिए। अच्छा, assertion, the problem of classification becoming more complex at the higher categories comparative to the lower categories. ये बात सही है क्या? तुम जितना ऊपर जाओगे क्लासिफिकेशन उतना कॉम्प्लेक्स हो जाएगा, बिकॉज कैरेक्टर कम हो जाते हैं। Higher the taxa, higher the taxa more the character. नहीं बेटा, कैरेक्टर कम रहते हैं ना, रीजन गलत है यहां पे, रीजन गलत हो गया ना। तुम जितना ऊपर जाओगे कैरेक्टर्स तुम्हारे कम हो जाते हैं। अच्छा, असर्शन और classification help in studying all the living organism. Its group of the its group the organism into the convenient category based on some easily observable characteristics. हम्म, बात सही है ना मुन्ना? क्लासिफिकेशन का मतलब क्या होता है? सारे लिविंग ऑर्गेनिज्म को स्टडी करना, और सारे सारे लिविंग ऑर्गेनिज्म को इजीली ऑब्जर्वेबल कैरेक्टर्स के बेसिस पर ही अपन स्टडी करते हैं। तो असर्शन और रीजन एकदम करेक्ट है और रीजन प्रॉपरली समझा रहा है असर्शन को। डन। अगला, अब सुनो, असर्शन कह रहा है all the categories together constitute the taxonomic hierarchy. सारे कैटेगरी मिलके टेक्सोनॉमिक हायरार्की बनाएंगे। आ जाओ, उसके बाद categories are part of overall taxonomic arrangement. Assertion और रीजन दोनों करेक्ट है, लेकिन क्या रीजन कहीं ना कहीं प्रॉपरली एक्सप्लेन कर पा रहा है क्या? रीजन कोई रिलेशन नहीं बैठ रहा है ना, कोई रिलेशन नहीं बैठ रहा है। देखो ना, वो तो ये कह रहा है कि भाई जो कैटेगरी है ना, कैटेगरी का मतलब क्या होता है? टेक्सा। तो टेक्सा तो तुम्हारा पार्ट हो गई ना टेक्सोनॉमिक अरेंजमेंट का।
अच्छा, अभी एनसीईआरटी exemplar कर लें, आज exemplar कर लेते हैं फटाफट, अभी exemplar कर लेते हैं। As we go from species to kingdom, अगर मैं स्पीशीज टू किंगडम लेवल पे जाऊंगा तो कैरेक्टर्स क्या होंगे? कम होंगे। कैरेक्टर्स क्या होंगे जी मुन्ना? कम हो जाएंगे। यस, चलो आगे बढ़ते हैं। अब फैमिली के लिए which of the following suffix is used for the unit of classification in the plants? Plant के अंदर हम लोग फैमिलीज के लिए किसका सफिक्स क्या यूज करते हैं? Plants, Chlorophyceae, Phaeophyceae, Rhodophyceae. Okay, Telegram पे आपको मिल जाएगा। देखो ट्रैकर के ऊपर ना टेलीग्राम का लिंक है, तुम टेलीग्राम ज्वाइन कर लेना। The term systematics refers to, systematics refers to what? Systematics क्या होता है जी मुन्ना? हम लोगों ने आज पढ़ा है। डेफिनेशन क्या था? Diversity of living organism and their relationship, पढ़ा है ना? Diversity of the, diversity of the kind of the organism and their relationship ji. Okay, आ जाओ। जीनस क्या रिप्रेजेंट करता है? Group of, group of related species, a group of related species of plants और एनिमल्स। अच्छा, the taxonomic unit phylum in the classification of animal. अब ये बताइए प्लांट के लिए इक्विवेलेंट क्या होगा? फॉर प्लांट के लिए इक्विवेलेंट क्या होगा जी मुन्ना? Divisions. Simple question. All living organism, अच्छा मैंने यहां पे टेक्सोनॉमिकल एड्स के एक भी क्वेश्चन नहीं डाले हुए हैं, ठीक है। All living organisms are linked to the one another because, क्यों मुन्ना सारे लिविंग ऑर्गेनिज्म आपस में लिंक्ड कैसे हैं? क्योंकि they share a common genetic material but to due to the varying degree, है ना। जेनेटिक मटेरियल तो कॉमन है ना, सबके अंदर डीएनए आरएनए मिल रहा है, बट उनका जो कॉन्सेंट्रेशन है एटीजीसी रेशियो वो अलग-अलग होता है सभी के अंदर। आ जाओ, which of the following is a defining characteristic of the living organism? Defining feature क्या है जी मुन्ना? डिफाइनिंग फीचर बताइए। Response to the external stimuli, consciousness, consciousness. आ जाओ, अब match the following and choose the correct option. कर लोगे? थोड़ा जोड़ी मिलाओगे? सुनो, आ जाओ। फैमिली, फैमिली यहां पे क्या होगा जी मुन्ना? फैमिली, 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 फैमिली यहां पे होगा तुम्हारे पास, एक मिनट, ये ना इन्होंने उल्टा कर दिया शायद, सोलेनेसी। और किंगडम तुम्हारे पास यहां पे क्या होगा जी मुन्ना? प्लांटिए। अब ऑर्डर क्या होगा जी मुन्ना? पॉलीमोनियल्स। स्पीशीज क्या होगा जी? ट्यूबरोसम। और जीनस क्या होगा जी? सोलेनम। ठीक है, तो ये तुमको ध्यान होना चाहिए जी। आ जाओ जी, तो A would be the correct option. क्या ए तुम्हारा सही होगा? नहीं, ए तुम्हारा सही होगा क्या? एक मिनट रुको यार, सी का टू, डी का वन, हाँ चलो, और ये ए। तो तुम्हारा पूरा का पूरा खत्म हो चुका है, आज का पूरा का पूरा समाप्त हो चुका है Living World. कैसा लगा यार? अब इसकी रिकॉर्डिंग अवेलेबल होगी तो हैशटैग डे वन कंप्लीटेड चाहिए। और कल डे टू में अपन 225 क्वेश्चन करने वाले हैं। कल 225 MCQ का पेपर बन के रेडी हो चुकी है।
पेपर बन के रेडी हो चुकी है, ऐसे अपन करने वाले हैं कल भी। पहले एनसीईआरटी की सारी लाइन डिस्कस कर लेंगे, लाइन बेस्ड, उसके बाद असर्शन रीजन और स्टेटमेंट वाले, फिर मैच the column, और कल डायग्राम वाले क्वेश्चंस भी रहेंगे, है ना कल, क्योंकि कल वाले में डायग्राम भी कल पूछा जाएगा आपको, ठीक है। कैसा लगा? हाँ भाई एक बार वीडियो को लाइक मारो पहले फटाफट, ये वीडियो को ना एकदम फटाफट लाइक कर देंगे सभी लोग, एक बार वीडियो को लाइक मार दो यार प्लीज बच्चों, वीडियो को लाइक चाहिए, ठीक है। अभी तुमको एक ट्रैकर दिया गया है, अगर तुम उस ट्रैकर को क्लिक करोगे तो इस तरीके से तुमको मिल जाएगा। आपको मैं पीडीएफ प्रोवाइड करा दूंगा और सेशन लिंक भी प्रोवाइड करवा दूंगा, ठीक है। अब पीडीएफ जो है वो तुमको मिल जाएगा। आ जाओ जी, डेली क्लास तुम्हारी 10 बजे होगी, कल सुबह भी 10 बजे आना, लेकिन कल वाली जो क्लास होगी ना वो तुम्हारी 10:30 बजे तक रहेगी। 10:30 भी नहीं, मतलब मान के चलो कि थोड़ी लंबी टाइम रहेगी, मैं टाइमिंग एग्जैक्ट नहीं बता पाऊंगा, लेकिन 10 बजे तो कल क्लास शुरू होगी, सॉरी दस साढ़े दस क्यों खत्म होगी यार, मतलब ग्यारह साढ़े ग्यारह तक खत्म होगी जी कल की क्लास, ठीक है। चलो जी, हाँ, और जो आज की जो दो वाली क्लास है ना उसका मैं अपडेट देता हूँ। किसी को डाउट है क्या यहाँ पे? बिल्कुल भी डाउट नहीं है। तो कल अगर तुम देखोगे तो कल एनसीईआरटी लाइन बेस्ड MCQs है, स्टेटमेंट वाले हैं, मैच दी कॉलम है और असर्शन रीजन और डायग्राम बेस्ड क्वेश्चन है, ठीक है। चलो मजा आ गया। किसको डाउट है क्या? ओएमआर आपको मेरे टेलीग्राम पे डाला हुआ है, आप लोग जाके कर लेना। किसी को डाउट है क्या? ये प्लीज यार अब ना तुम ये एक्सक्यूज मत बोलो कि स्पेशल में ले लो, करना है तो करो वरना मत करो यार। मैं तो भाई डेली करवाने वाला हूं, कितने ही बच्चे आए, ठीक है। चलो अभी रिकॉर्डिंग अवेलेबल होगा तो please hashtag day one completed लिख दीजिएगा, और कुछ भी अगर दिक्कत होगा ना वो भी कमेंट सेक्शन में डाल दो, मैं उसका रिप्लाई दे दूंगा। ओके ठीक है, चलो जी आ जाओ जी। हाँ, और कितने नंबर बन रहे हैं वो भी कमेंट में आना चाहिए कि भाई मेरे सर इतने करेक्ट बने हुए, मेरे इतने राइट बने हुए हैं, ठीक है, ये भी प्लीज बता दीजिएगा जी। सर क्वेश्चन नंबर हंड्रेड में डाउट है, क्या डाउट है क्वेश्चन नंबर हंड्रेड में? क्वेश्चन नंबर हंड्रेड में क्या डाउट है? एक मिनट रुक जाओ। इसमें क्या देखो, earliest classification are based on the use of various organism. पहले के लोग क्या करते थे, यूज और डिसयूज के बेस पे क्लासिफिकेशन करते थे। रीजन क्या दे रहा है, in the early day humans being need to find the resources, मतलब रोटी कपड़ा और मकान के लिए वो लोग ऑर्गेनिज्म को मारते थे, ऑर्गेनिज्म को मार के उसके चमड़ी का वो लोग कपड़ा बना लेते थे। तो यूज उनको था, दूसरे ऑर्गेनिज्म को मार दिया, ठीक है। हाँ डन, आ जाओ जी। अभी रिकॉर्डिंग अवेलेबल है ना तो उसमें आप लोग बता दीजिएगा, ठीक है। चलिए, आप आईसीजेडएन गलत किए हैं, मैंने आईसीजेडएन नहीं नहीं, वो जो ऑफ और फॉर है ना उसका तुम टेंशन मत लो। International code for zoological nomenclature क्या गलत हो गया है? गलत हुआ है क्या? रुको यार चेक करने दो यार, ऐसा कोई मेरे को कैसे बोल देगा। 23, रुको एक बार चेक कर लेते हैं ना आईसीजेडएन में क्या गलत हो गया है। International code for zoological nomenclature नहीं सही है, सही है, international code for zoological nomenclature, कोई दिक्कत नहीं है, एकदम सही है बाबू, कोई दिक्कत नहीं यार। तो मेरे को किडनी में अटैक आ गया, मेरे को बहुत कस के, आ जाओ जी, हाँ कोई दिक्कत नहीं है ना बिल्कुल भी। हाँ चलो क्वेश्चन नंबर 85, क्वेश्चन नंबर 85 भी ले लेते हैं।
मैं सारे डाउट्स तुम्हारे क्लियर कर देता हूं, तो उसके लिए कि कोई दिक्कत ना रहे। 85 में क्या डाउट है? अच्छा 85 में ये है ना, क्या कह रहा है कि which of the following option the two given taxonomic category are correctly match with their organism. Solanaceae family और पॉलीमोनियल्स जो है, क्या वो धतूरा से बिलोंग कर रहे हैं? और क्या धतूरा जो है तुम्हारे पास, धतूरा जो एक ऑर्गेनिज्म है, ये एक ऑर्गेनिज्म है, ऑर्गेनिज्म मत बोलो, ये प्लांट है तुम्हारा, ठीक है। इसमें फैमिली क्या होगी जी मुन्ना? सोलेनेसी होगी, और ऑर्डर क्या होगा इसका? पॉलीमोनियल्स होगा। लेकिन वहीं पे अगर तुम देखोगे ये मस्का डोमेस्टिका क्या है तुम्हारा? हाउस फ्लाई है। अब हाउस फ्लाई जो है वो फेलिडे से बिलोंग कर रहा है कि डिप्थेरा ऑर्डर से बिलोंग कर रहा है? और डिप्थेरा से बिलोंग कर रहा है वो। अच्छा ये फेलिडे फैमिली से बिलोंग, अच्छा हाउस फ्लाई की फैमिली क्या होगी? हाउस फ्लाई की फैमिली क्या है? कमेंट सेक्शन में बताओ, हाउस फ्लाई की फैमिली क्या है? हाउस फ्लाई की वो टेबल तुम्हारी एनसीईआरटी में दिया हुआ है, मस्कीडिया फैमिली है उसकी, मस्कीडिया। ये तो वहीं पे गलत हो गया ना, वहीं पे गलत हो गया, ठीक है। चलो जी, ओके यस, हाँ रोहित उसके ऊपर अपडेट भेज दिया जाएगा जी। सर क्वेश्चन नंबर 48, हाँ सोनी मैं ले ले रहा हूँ 48। चलो क्या डाउट है 48 में? देखो a group of related genera will still less similar number of characters. देखो ग्रुप ऑफ रिलेटेड जेनेरा जहां पे कैरेक्टरिस्टिक्स कम होती हैं, फैमिली, ये तो सिंपल है, कॉमन सेंस है यार। Okay, related genera will form the अपना फैमिली, और family will form the order, and order will form the class, and class will form the division और फाइलम, और वो आगे चले किंगडम बनाएंगे। इसमें तो कुछ है ही नहीं। क्वेश्चन नंबर 55 में डाउट है, क्या डाउट है भाई? देखो अच्छा एग्रीगेट सारे कैरेक्टर्स अगर तुम देखोगे तो ऑर्डर क्या है जी मुन्ना? ऑर्डर में तुम्हारे इन सभी के कैरेक्टर्स आ गए ना, जीनस, फैमिली और स्पीशीज, इन सभी के कैरेक्टर्स आ गए ना ऑर्डर में, सभी के कैरेक्टर्स आ चुके हैं जी। ओके ठीक है, आ जाओ जी। कोई और दिक्कत? कोई और दिक्कत? चलो जी हम्म, बढ़िया। अभी प्लीज अभी इसका रिकॉर्डिंग अवेलेबल हो तो अपना मार्क्स और हैशटैग डे वन कंप्लीटेड। कल सुबह 10 बजे 225 क्वेश्चन अपन कल करने वाले हैं, तो बिन बुलाए मेहमान की तरह कल सुबह पहुंच जाना क्लास में, ठीक है। मिलते हैं अपन अगले सेशंस के अंदर गाइस, अभी के लिए बस इतना ही। और जो तुम्हारी दो वाली क्लास है ना, वो कल परसों से बिगिन कर रहा हूं मैं, ठीक है, कल परसों से। थोड़ा इसको अभी अपन स्टेबल कर लेते हैं पहले ये वाले सीरीज को, ओके चलो आ जाओ। तो अभी तुम्हारा चैप्टर वन पूरा कंप्लीट हो गया, डन एंड डस्टेड। कोई और दिक्कत है किसी को? आप थोड़ा फास्ट करा रहे हैं, ठीक है, मैं कल से रीदा थोड़ा स्लो करवाऊंगा, ठीक है। लेकिन ये तुमको कैसा लग रहा है? सारी एनसीईआरटी की लाइन क्लियर हो रही है, तुम्हारे जो डाउट्स है वो भी मैं क्लियर करके ले लेता हूं। अगर इसके बाद भी अगर कुछ डाउट आता है तो कमेंट सेक्शन में डाल देना, ठीक है। चलो मिलते हैं अपन अगले सेशंस के अंदर, और कैसा लगा ये भी मुझे बताना कमेंट में। अभी के लिए बस इतना ही गाइस, थैंक यू, जय हिंद, bye bye, okay thank you, bye bye.